हेलो दोस्तों, आप सब लोगों का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, मैं आज आपके लिए बताने वाला हूं कि Bater ke ande में क्या-क्या पोषक तत्व होते हैं, क्या-क्या विटामिन होती हैं और उन्हें खाने से क्या-क्या आपको फायदे होते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
वाले Bater ke ande में पाए जाने वाले पोषक तत्व बहुत हैं, लेकिन मैं कुछ ही पोषक तत्वों को आपको बताना चाहूँगा जिनकी कमी से हमारी बॉडी में काफ़ी सारी बीमारियां भी हो जाती हैं। पहले पोषक तत्व की अगर हम बात करते हैं तो वो कैल्शियम है। कैल्शियम की कमी से हमारी बॉडी में काफ़ी सारी दिक्कतें होती हैं, जैसे हाथ पैरों का सुन्न होना, हाथ पैरों में झिनझिनाहट का महसूस होना, डिप्रेशन में रहना, मांसपेशियों में शरीर बदन दुखना, दांतों में भी काफ़ी सारी बीमारियां लग जाती हैं कैल्शियम के कारण। Bater ke ande में कैल्शियम की बहुत अच्छी मात्रा है, इसको अंडे को आपको लेना चाहिए। अगली जो बात करते हैं तत्व की, वो है मैग्नीशियम। मैग्नीशियम के कारण व्यक्ति में चिंता ज़्यादा हो जाती है, व्यक्ति चिंतित रहने लगता है और व्यक्ति घबराने लगता है, किसी चीज़ को सही से फेस नहीं कर पाता है। अगले अगर तत्व की हम बात करते हैं तो आयरन। तो आयरन की कमी से क्या होता है, एनीमिया हो जाता है। एनीमिया तब होता है बॉडी में जब हीमोग्लोबिन बनने के लिए एनीमिया की पर्याप्त मात्रा नहीं मिल पाती है। और ये हीमोग्लोबिन आरबीसी में पाया जाने वाला एक प्रोटीन है। ये प्रोटीन हमारी ऊसक ऊतकों तक के लिए ब्लड ऊतकों के लिए ऑक्सीजन देता है, जिससे हम काफ़ी अच्छी तरीके से कार्य कर लेते हैं और थकावट महसूस नहीं होती है। अगले की अगर हम बात करते हैं तो वो पोटेशियम। अगर दोस्तों पोटेशियम हमारी ब्लड में कम हो जाए तो ब्लड में सोडियम की मात्रा बढ़ जाती है, जिसके कारण ब्लड सर्कुलेशन ख़राब हो जाता है और बीपी की काफ़ी सारी दिक्कतें हो जाती हैं। तो ये आपकी बीपी की प्रॉब्लम को भी सॉल्व करता है। जिंक की अगर बात करते हैं तो जिंक रोग प्रतिरोधक क्षमता में बहुत बढ़िया है। Bater ke ande बहुत बढ़िया है रोग प्रतिरोधक क्षमता के लिए। अगली की हम बात करते हैं तो वो कॉपर रहता है। कॉपर हमारी बॉडी में गुड कोलेस्ट्रॉल लेवल को और बैड कोलेस्ट्रॉल लेवल को मेंटेन करके रखता है। जिस किसी को बॉडी में बैड कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ जाता है तो उसको हार्ट की काफ़ी सारी समस्या रहती रहती हैं, तो ये हार्ट के लिए भी काफ़ी अच्छा है।
अमीनो एसिड की अगर बात करते हैं, अंडे में काफ़ी अच्छी मात्रा में अमीनो एसिड पाया जाता है। Bater ke ande हर किसी को लेने चाहिए। अमीनो जो एसिड है वो हमारी बॉडी को डिटॉक्सीफाई करता है, यानी कि हमारी बॉडी को साफ़ करता है। मैं थोड़ा एक उदाहरण से बताना चाहूँगा कि जैसे कि आज आपको बुखार आया और डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर ने आपको पैरासीटामोल दो सौ एम जी की दी। भाई आपका बुखार सही हुआ, ठीक है, कोई बात नहीं, एक साल हो गया, दो साल हो गया, तीन साल हो गया, फिर आपको आता है और आने के बाद में डॉक्टर आपको दो सौ एम जी की देता है, तब आपको फ़ायदा नहीं होता है, तो डॉक्टर आपकी एम जी मतलब आपकी डोज बढ़ा देता है, फिर आपको फ़ायदा होने लगता है। तो कहने का मतलब यह है, आपकी बॉडी को तब फ़ायदा नहीं हुआ जब दो सौ, दो सौ एम जी की आपकी बॉडी को आदत पड़ चुकी थी, इसीलिए डॉक्टर ने चार सौ एम जी के लिए डोज बढ़ा दी। तो कहने का मतलब है हमारी बॉडी में फ्री रेडिकल्स इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि दवाइयों का भी फ़ायदा नहीं होता है, तो डॉक्टरों को मजबूर होके हमारी डोज बढ़ानी पड़ती है। उससे काफ़ी सारी परेशानियाँ हो जाती हैं, जैसे ज़्यादा दवाइयाँ लेने से हमारी किडनी फेल हो जाती है, ये काफ़ी सारी समस्याएँ हो जाती हैं। तो तमाम बीमारियों के लिए ये अंडा खाना बहुत ही बढ़िया और बहुत ही लाभदायक है। और सबसे बड़ी बात मैं कहूँगा, जो बच्चे छोटे हैं उनके लिए बहुत बढ़िया है, ये बहुत ही अच्छी बच्चों के लिए ग्रोथ देता है। अगर ये जो अंडा आप किसी भी व्यक्ति को खिलाते हैं तो उसमें खून की कमी नहीं आती और प्लस आँखों की जो रोशनी होती है वो ठीक हो जाती है और कभी रोशनी की दिक्कत नहीं आती है।
Dosto अगर आपको मेरी इस वीडियो से थोड़ी सी भी जानकारी मिली है तो मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.